Welcome, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ masala dosa. आज के इस वीडियो में हम Dosa के Batter से लेकर आलू के मसाला बनाने और crispy dosa बनाने तक सारा process step by step share करेंगे। सबसे पहले हम मेजरमेंट के लिए कोई कटोरी या कप लेंगे। हम यहाँ पे कप से लेंगे दो कप चावल और उसी कप से लेंगे एक कप उड़द की दाल और वन टीस्पून मेथी दाना। इसमें पानी डाल के इसे अच्छी तरह से दो तीन बार वॉश करके इसे ओवरनाइट भिगो कर रख लेंगे। अब देखिए चावल अच्छे से फूल चुके हैं, इसे हम एक जार में डाल लेंगे और जार में डालेंगे थोड़े से पानी। पानी की क्वांटिटी हम कम रखेंगे, ज़रूरत पड़ने पे बाद में ऐड करें। अब इसमें पोहा ऐड करेंगे। पोहा से Dosa थोड़ा क्रिस्पी बनेगा। और अब हम चावल का एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और बाकी के चावल को भी इसी तरह से दो तीन बार में ग्राइंड करके रख लेंगे। और हमें Batter की थिकनेस इसी तरह से रखनी है। गर्मी में तो ये जल्दी फर्मेंट होता है, पर अभी सर्दी है तो इसे हम ओवरनाइट या फिर आठ दस घंटे के लिए ढककर फर्मेंट होने के लिए छोड़ देंगे। और लगभग बारह घंटा बाद देखिए ये फूल के डबल हो चुका है। अब हम इसमें हाफ कप पानी डालेंगे और इसे हल्का सा लूज़ कर लेंगे और इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून नमक और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बस हमें इसकी थिकनेस इसी तरह से रखनी है। अब हम आलू वाला मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए एक कढ़ाई में तेल गर्म करेंगे। तेल गर्म होते ही इसमें डालेंगे वन स्पून राई और राई चटकते ही इसमें डालेंगे वन स्पून उड़द का दाल और वन स्पून चना का दाल। इनसे हमारे मसाले में एकदम साउथ वाली फ्लेवर आएगी। अब हम इसमें डालेंगे हाफ इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट के
और साथ ही डालेंगे तीन सूखी लाल मिर्च और एक हरी मिर्च बारीक काट के। अब इसमें डालेंगे 10 से 12 कड़ी पत्ते।
और अब इसमें डालेंगे टू स्पून मूंगफली के दाने और अब डालेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी और वन टेबल स्पून kashmiri लाल मिर्च, एक बड़ा साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। और अब इसे तीन से चार मिनट तक हल्का सॉफ्ट होने तक भुनेंगे।
अब लगभग तीन मिनट बाद हमारे प्याज सॉफ्ट हो चुकी है तो इसमें डालेंगे हम दो कटे हुए टमाटर। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए इसमें डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून नमक। और अब इसे एक मिनट भुनने के बाद इसमें डालेंगे हम दो स्पून sambar masala और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
इसके बाद डालेंगे इसमें हाफ़ कप पानी। पानी डाल के पकाने से सारी सब्ज़ियाँ सॉफ्ट भी होगी और मसाले का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा।
तीन से चार मिनट के लिए इसे ढक के पकाएँगे।
अब लगभग चार मिनट हो चुके हैं, सारे मसाले और टमाटर अच्छे से कुक हो गए हैं।
अब इसमें डालेंगे छः बड़े साइज़ के उबले आलू मैश किए हुए। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप प्याज या टमाटर कुछ भी पसंद नहीं करते हैं तो आप इस मसाले में इसे स्किप कर सकते हैं। ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है, इसकी खुशबू भी उतनी ही अच्छी आ रही है। अब यहाँ पे आलू के लिए हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून नमक। हम इसमें पहले भी नमक डाल चुके हैं, इसीलिए नमक यहाँ पे कम ही डालेंगे।
अब हम यहाँ पे डालेंगे फ्रोज़न मटर। आप चाहे तो फ्रेश मटर यूज़ कर सकते हैं।
अगर फ्रेश मटर डालना है तो उसे पहले ही प्याज के साथ डालें। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को Subscribe करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें।
और अब इसमें डालेंगे हम थोड़े से Coriander leaves और सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और अब हमारा मसाला तैयार है। तो चलिए अब हम एक नॉन स्टिक तवा गरम करते हैं और उसमें पानी की छींटे मारेंगे और इसे एक कपड़े से साफ़ कर लेंगे। और अब एक सर्विंग स्पून की हेल्प से Batter को तवे के सेंटर पर रखेंगे और इसे राउंड राउंड घुमाते हुए एकदम किनारे तक इसे ले जाएँगे। इसे दो तीन बार प्रैक्टिस करने से ये आराम से होने लगेगा। और इसे आप जितना क्रिस्पी करना चाहते हैं उतना देर छोड़ें। और देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है। अब इसमें आलू वाला स्टफिंग रखेंगे। आप चाहें तो ऊपर से थोड़े से क्रश किए हुए गाजर, प्याज डाल सकते हैं। और बस अब इसे निकाल लेंगे। और तैयार है हमारा पहला Dosa.
और लीजिए बन के तैयार है हमारा Dosa. इसे सांभर, चटनी, सॉस या अपनी पसंद की सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं। तो चलिए एक और Dosa बनाते हैं। पानी के छींटे मारेंगे। हमें हर बार पानी के छींटे मारने हैं और साफ़ करने हैं। और फिर उसी तरह से Batter डालेंगे और उसे राउंड राउंड घुमाते हुए किनारे तक फैला लेंगे। और अगर सादा Dosa बनाना चाहते हैं तो इस पर आलू वाला मसाला ना डालें। और अब इसमें आलू वाला मसाला डालेंगे और इसके ऊपर से गाजर, प्याज, धनिया पत्ती आप अपने पसंद के कोई भी सब्जियां डाल सकते हैं। और अब इसे हम इसे ट्रायंगल शेप में फोल्ड करेंगे। और देखिए बन के तैयार है हमारा दूसरा Dosa. तो आप भी ज़रूर बनाएं इस तरह से टेस्टी और crispy dosa.